हलो फ्रेंड्स जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे सीता फल का हल्वा तो चलिए सुरू करते हैं डेली और वीकेंड स्पेसेल रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमें सीता फल का पल्व निकाल कर अलग करना है तो हमने एक बोल पर एक छणी रखी है चमस की मदद से सीता फल के पल्व को हम छणी में निकाल लेंगे पल्प को बीज से अलग करने के लिए हम इसे चमश की मदद से क्रश करते रहेंगे लगाता चलाते हुए प्रेस करेंगे क्रश करेंगे और इसका सारा पल्प इसके बीज से अलग कर लेंगे आप देख सकते हैं कि इसमें से बीज अलग होने लगे हैं तो इन बीज को हम निकाल लेंगे और अभी भी हमें इसे क्रश करना है ताकि सारे बीज इसमें से अच्छे से अलग हो जाए आप देख सकते हैं कि हमने पल्प मैं से सारे बीच अलग निकाल लिये हैं अब छनी में जो पल्प बचा है इसे भी हम बोल में 8 कर लेंगे सेम प्रोसेश को फोलो करते हुए बाकी के सीता फल का पल्प अलग कर लेंगे तो इस तरह से हमने चार सीता फल में से पल पलक कर लिया इस पल्प की कॉंटिटी एक कप जितनी है हलवा बनाने के लिए पेन में हमने पाश्टेबल स्पुन घी एट कर दिया और घी को अच्छे से गरम कर लेंगे घी जब अच्छे से गरम हो जाएगा तब हम इसमें एट करेंगे एक कप सूजी यानि की दवा और लगाता चलाते हुए लोफ लेंपर सूजी की हम घी में अच्छे से भूनाई करेंगे तो हमने यहाँ पर लगाता चलाते हुए सूजी को घी में 10 मिनित तक अच्छे से भून लिया अब देख सकते हैं कि सूजी की भूनाई अच्छे से हो चुकी है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज होने लगा है इस टेश पर हम इसमें एक कप दूद एट करेंगे देखिए आप यहाँ पर बोईल किया हुआ दूद भी एट कर सकते हैं हमने एक अच्छा दूद एट किया है अच्छे से इसे दूद के साथ मिक्स कर लेंगे आप देख सकते हैं कि दूद एट करने के साथ ही सूजी ने सारा दूद एबजोब कर लिया इस टेश पर हम इसमें एक कप चीनी एट कर देंगे देखिए चीनी की कॉंटिटी आप अपने टेश्ट के हिसाब से भी मेजर कर सकते हैं लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगे कि सिता फल का पल्प उल्डेडी मीठा होता है मिक्स कर लेंगे और चीनी को मेल्ड होने देंगे चीनी इसमें अच्छे से मेल्ड हो चुकी है इस टेश पर हम इसमें सिता फल का पल्प एट करेंगे तो हमने जो एक कप सिता फल का पल्प निकाल कर रखा है उसे हम इसमें एट करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे पल्पेट करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर 5 मिनिट के लिए और पकाएंगे तो आपने देखा कि इस हलवे की रेसिपी इतनी आसान है इतना परफेक्ट इसका मेजर्मेंट है कि इस आसान सी रेसिपी को कोई भी ट्राई कर सकता है इस रेसिपी को आप जरूर से ट्राई कीजेगा और अपने एक्सपिरेंस हमारे साथ कॉमेंट बॉक्स में सेर करना बिल्कुल मत भूलिएगा पल्पेट करने के बाद हमने इसको पांच मिनित तक लो फ्लेम पर और भून लिया इस टेश पर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स एट करेंगे आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें एट कर सकते हैं हम इसमें 2 टेबल स्पून बादाम और काजु एट करेंगे साथ ही में फ्लेवर के लिए एट करेंगे हाफ टी स्पून इलाइची पाउडर ड्राई फ्रूट्स और इलाइची पाउडर एट करने के बाद सिफ एक से दो मिनिट तक इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे और फिर इसे सव कर लेंगे तो खाने के लिए तयार है सीता फल का हलवा इस हलवे को सरीफा का हलवा या फिर कश्टर एपल हलवा के नाम से भी जाना जाता है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हमबल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं अगर आपने अभी तक हमारी सीता फल की खीर की रेसिपी नहीं देखी तो उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे फ्रेंड्स और फेमिली में जरूर से सेर कीजिएगा फिर मिलेंगे जाएका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई